हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप kotak mahindra bank के न्यू debit card या फिर ओल्ड debit card की डोमेस्टिक और इंटरनेशनल सर्विस को मैनेज कर सकते हैं। साथ ही आप अपनी लिमिट, Transection Limit को भी चेंज कर सकते हैं। सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो कैसे आपको अपने डोमेस्टिक और इंटरनेशनल सर्विस चेंज करनी है, इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में या फिर आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के अंदर, ब्राउज़र के अंदर आपको kotak mahindra bank की Net Banking ओपन कर लेनी है, या फिर आप kotak mahindra bank की ऐप को भी आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल करके उसको ओपन कर लेना है। तो देखिए, मैंने यहाँ पे अपने ब्राउज़र के अंदर kotak mahindra bank की Net Banking ओपन कर ली है। ओपन करने के बाद देखिए, अपनी debit card की मुझे सर्विस को एक्सेस करने के लिए या फिर उसको Disable Enable करने के लिए मुझे जाना है। लेफ्ट साइड में देखिए अकाउंट ऑप्शन मिलता है, दूसरा मिलता है ऑप्शन कार्ड्स का। तो कार्ड्स के ऑप्शन में जाना है, कार्ड्स के ऑप्शन में जाना है आपको debit card के ऑप्शन पे। debit card के ऑप्शन में देखिए आपको यहाँ पे ओवरव्यू के अंदर आपका debit card शो होगा। साथ में आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी। देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, देखिए नीचे क्लिक here का ऑप्शन, यहाँ से आप क्लिक करके आप अपनी सर्विस को मैनेज कर सकते हैं। साथ में अगर आपके पास ये ऑप्शन नहीं आ रहा है तो देखिए आपको लेफ्ट साइड में ही debit card के ऑप्शन के अंदर काफ़ी ऑप्शन मिलेंगे। उसके अंदर एक ऑप्शन मिलता है आपको card कंट्रोल का, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे देखिए आपकी डोमेस्टिक और इंटरनेशनल सर्विस और साथ में दूसरा ऑप्शन जो मिलता है आपका Transection Limit को आप सेट कर सकते हैं। तो इसमें आपको सबसे पहले ऑप्शन मिलता है डोमेस्टिक और इंटरनेशनल सर्विस। डोमेस्टिक सर्विस के अंदर आप अपनी atm सर्विस को एक्सेस कर सकते हैं, Enable कर सकते हैं, यानी atm ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। साथ में पीओएस सर्विस को Enable रख सकते हैं। ई कॉमर्स online सर्विस करना चाहते हैं उसको आप Enable और Disable कर सकते हैं। साथ में आपको देखिए जो मेन ऑप्शन होता है contactless का, अगर आप इसको Enable करना चाहते हैं तो आप इसको Enable कर लीजिए, अगर आप इसको Disable रखना चाहते हैं तो आप इसको Disable कर दीजिएगा। तो यहाँ से आप अपनी contactless सर्विस को Enable और Disable कर सकते हैं। साथ में अपनी टोकन स्टेशन सर्विस को भी आप Disable Enable कर सकते हैं और साथ में देखिए इंटरनेट सर्विस को आप Enable और Disable कर सकते हैं। साथ ही आप लिमिट मैनेजमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने debit card पर एक्सेस लिमिट को भी चेंज कर सकते हैं। इसमें आप atm की लिमिट को चेंज कर सकते हैं, contactless सर्विस को चेंज कर सकते हैं, online सर्विस की जो लिमिट है उसको चेंज कर सकते हैं। और चेंज करने के बाद सिंपल आपको कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपकी सर्विसेज जो है आपकी सेव हो जाएंगी और जो सर्विस आपने Enable की है उसी को ही आप एक्सेस कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने debit card पर अपनी कोई भी service, domestic service, international service को Enable और Disable कर सकते हैं। साथ में अपनी लिमिट को भी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।